Hello friends, इस वीडियो में, Read 2017 और 15, आर्टे 2012 और 11 की लेवल सेकंड में पूछेगे, Mathematics Teaching Methods के questions solve किये गए हैं, and friends, ये questions official answer की के साथ solve किये गए हैं. First question, ये bonus question था. Next question, यदि एक विद्यारती अलग-अलग परिक्षकों से गणित के परिक्षन में 80 में से 42 अंग समान रूप से प्राप्त करता है, तब ये परिक्षन की निम्न में से कौन सी विशेश्टाएं दर्शाता है? विश्वष्णियता, विश्वष्णियता, शाध्यता. For this question, option A and C both are correct. Next question. ये भी सही बात है, तो इसमें सही आंसर हो जाएगा, option D. जाहां तक मुझे याद है, ये question रीट या आर्टेट में एक बार फिर से पूझा गया है, साइकों के पोर्शन में. Next question. निम्नांकित में से कौनसी शिक्षन विदी को अपचारिक अक्षा व्योस्ता में प्रियोग करना कटिन है? आगमनात्मक, निगमनात्मक, प्रायोजना, विश्लेशनात्मक. Option C, प्रायोजना में टाइम और धन दोनों ज़ादा लगते हैं और छोटे बचों के लिए ये थोड़ी कम सूटेबल है. Next question. निम्नांकित में से गणित की भाषा है? संकेता आत्मक, राष्ट्रिय, जटल, वैदिक. Option A, संकेता आत्मक. Next question. निम्नांकित में से सही मायनों में गणित हैं मूर्थ विज्ञान, अमूर्थ विज्ञान, पौतिक्य विज्ञान, सापिक्षिक विज्ञान. Option B, अमूर्थ विज्ञान. Next question. गणित की तार्किक्ता की विशेष्टा निम्नांकित में से नहीं है? शुद्धता, परिनाम की निश्चितता, मौलिक्ता, विश्य निश्टता, option D, विश्य निश्टता Next question निमनलिकित में से विध्याले के विध्यार्तियों के लिए गणित में मोखे कारी की सरवादिक महत्वपूर्ण विश्यष्टा है ये मानसिक प्रकरियाओं का विकास करती है, ये समय बचाती है, पेपर पैंसिल की आवश्यक्ता नहीं है, मौकिक रूप से प्रश्चनों को हल करने योग्य बनाती है, पेपर पैंसिल जैसा कोई इश्यू नहीं है, best answer होगा, option E Next question निम्नलिकित में से कौन सा सूचना इवं दूर संचार तकनीकी उपकरन, विशिष्ट तोर पर ग्राफ तता जामिती शिक्षन में शर्वादिक उपयोगी है, LCD प्रोजेक्टर, स्लाइट प्रोजेक्टर, अन्ता अक्रियात्मक स्वेथपट, टेलिविजन, option C, अन्ता अक गणित की प्रिकर्ती है, किये तार्किक है, किये कठिन है, किये आलंकारिक है, किये ओसत विद्यार्तियों के लिए नहीं है, option E, गणित की प्रिकर्ती तार्किक है, next question, ये bonus question था, next question, लियात्मक गणित का मेत्व है, प्रत्यक्षनुभव, स्वेम करके सीखना, अव धार्न का इसपष्ट एवं इस्थाई होना उप्रियुक्त सभी, D option उप्रियुक्त सभी, next question, गनित की भासा है, संकेत, संक्या संक्याचर, सूत्र, उप्रियुक्त सभी, option D, next question, गनित शिक्षन का किश विश्य में मैत्व है, समुदाय, विज्ञान, शिद्धान्त एवं तर्क, D option, विज्ञान, next question, अंककनित शिक्षन की उप्युक्त विधी है, प्रोजेक्ट विधी, प्रदशन विधी, विशलेशन विधी, इनमें से कोई ने, C option, विशलेशन विधी, next question, एक अध्यापक अक्षा शिक्षन में के शुद्धेशी को प्राप्त करता है, क्यानात्मक, भावात्मक, मनस्चालक, उप्रियुक्त सभी, D option, उप्रियुक्त सभी, next question, नेदानात्मक परिक्षन का मैत्व है, शिक्षन में, परामसन एवं निर्देशन में, उप्चारात्मक शिक्षन की विवस्था में, उप्रियुक्त सभी में, D option, उप्रियुक्त सभी में, next question, गणित शिक्षन के उप्युक्त विदी है, फ्याख्यान विदी, परदशन विदी, आगमन नीगमन विदी, उप्युक्त सबी, C option. गणित वे भाषा है, जैसे परमेश्वरनी शम्पूर्ण जगत या प्रमान्ड को लिख दिया है, क्या कथन किसका है? क्या कथन है? गैली लिउका. Next question. प्रोफेसर सुल्थ से के अनुसार गणित पढ़ाने का प्रात्मिक उद्देश्य है, दूसरी विदाओं में शायता प्रदान करना, मानशिक शक्ती का विकास, खाली शमे का शदुप्योग, प्रात्मिक तथा शामानी शिद्दान्तों से परिजय कराना. B option. मानशिक शक्ती का विकाश. Next question. जो विद्यारती जामेती नहीं समझ सकते, वे इस विद्याले में नहीं आ सकते. यह कथन किसका है? यह कथन है प्लेटों का. Next question. आगमन विती निम्न में से किसके लिए उप्यूगत है? सुत्र इस्थापित करने के लिए, सवाल को सुत्र के द्वार का पाठिकरम में मैत्व है, क्योंकि यह विज्ञान विश्यों के अध्यन में सायक है, तरकात्मक सोच को विक्सित करता है, वैवारिक जीवन में उप्योगी है, इन में से सभी. Option D. Next question. गणित की भाशा में निम्न में से किसका प्रियोग नहीं किया जाता है? गणित ये श और कॉपी में निम्न सारीनी भी बनाता है. उसकी इस प्रक्रिया से क्या निशकर्ष निकाला जा सकता है? राम खेल रहा है? राम गणित कर रहा है? राम खेल के साथ गणित कर रहा है? या राम केवल खेल रहा है? गणित नहीं कर रहा है. Correct answer. Option C. Next question. उप्चारात्मक शिक् के चैन के समय हमें किस बात का ध्यान रखना चाहिए? प्रशनावली की सारे प्रशन हल किये हुए हो. प्रयाप्त मात्रा में उधारण एवं प्रशनावली हो. उधारण ज्यादा तथा प्रशनावली में प्रशन कम हो. उधारण कम तथा प्रशनावली में प्रशन क्योंकि आर्टे 2011 में एक भी question teaching method से नहीं था वीडियो अगर आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को like करे, share करे और मेरे channel को subscribe करे मिलते हैं next video में Till then thank you so much and all the best